नमस्कार दोस्तों, आज की इस video me हम एक और बेहतरीन homeopathic medicine Apis mel 30 के कुछ बेहतरीन कॉम्बिनेशन के बारे में बात करेंगे। और आपको इस कॉम्बिनेशन के बारे में बताने के लिए मैंने कुछ मेडिसिन को बाहर निकाल के रखा हुआ है, तो आपको एक एक करके इस कॉम्बिनेशन के बारे में हम बताते हैं कि कहाँ पर आप Apis mel देंगे तो आपको बेहतर रिजल्ट मिलेंगे और वो भी किस मेडिसिन के साथ। दोस्तों Apis mel के देखिए यहाँ पर हम केवल प्रैक्टिकल यूज़ की बात करेंगे, जो लक्षण और सिम्टम्स आते हैं वो सब अपनी जगह। तो Apis mel के कुछ विशेष यूज़ की बात करूं तो Apis mel हम सर्वाधिक यूज़ करते हैं दोस्तों urticaria नामक बीमारी में। Urticaria में क्या होता है कि पूरे शरीर पर चकते टाइप या ददोड़े टाइप आ जाते हैं और इन ददोड़ों में खुजली चलती है, कुछ लोगों को जलन होती है और ददोड़े थोड़े स्किन की सतह से उभरे हुए होते हैं, ऊपर होते हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप एक बाटल लीजिए और उसमें बराबर मात्रा में Apis mel 30 और अर्टिका यूरेंस 30 ये दोनों दवाई मिलाकर डालिए। देखिए यहाँ पर हम बार बार नाम नहीं लिख पाएंगे क्योंकि यहाँ पर बहुत ही स्पष्ट दिख रहा है। आपको यदि ये चीज़ें नोट करना है तो आप video को रोक करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो जहाँ पर भी urticaria, साधारण भाषा में इसे जलपित्ती कहा जाता है या बहुत सारे लोग जो है इसे एक सामान्य से खुजली वाली बीमारी भी बोलते हैं या ददोड़े हो जाना बोलते हैं, और एक और शब्द होता है जो मुझे अभी तुरंत याद नहीं आ रहा, तो urticaria शीत पित्ती भी इसे बोला जाता है या सितंग उठ गई है। सामान्यतः देहाती भाषा में या कई सारी जगह पे सितंग उठ गई है ऐसा बोला जाता है। तो ऐसे केसेस में आप Apis mel 30 और अर्टिका यूरेंस 30 ये दोनों दवाएं जो है बराबर मात्रा में एक बाटल में मिलाएंगे। जैसे यहाँ पर एक बाटल है मेरे पास, इस प्रकार से एक बाटल में आधी भर लीजिए अर्टिका यूरेंस 30 में और आधी भर लीजिए Apis mel 30 में, और जो मिक्सचर है उसकी चार चार बूंद दिन में तीन बार मरीज को पीने को दीजिए। एक्यूट बीमारी जो है तो वो एक दो दिन में ठीक हो जाएगी, तीन दिन चार दिन में ठीक हो जाएगी, और यदि क्रोनिक है तो थोड़े लंबे समय तक लगातार सेवन करते रहेंगे तो पुराने से पुराना urticaria भी दोस्तों लगातार सेवन से ठीक होता है। दूसरी बात करें दोस्तों, आप यहाँ पर मैं अर्टिका यूरेंस को हटा करके कुछ दूसरी मेडिसिन रखता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन जो हम पहले भी अपने video में बता चुके हैं आपके सामने। यहाँ पर Apis mel के साथ हमने दो दवाएं रखी है, आर्सेनिक एल्बम 30 पोटेंसी में और कैंथेरिस 30 पोटेंसी में। दोस्तों ये जो मिक्सचर है ये एक बहुत ही शानदार मेडिसिन होती है। यूरिन मार्ग में यदि किसी प्रकार का शोध हो रहा हो, इन्फ्लामेशन हो रहा हो, या आपको यूरिन करते समय बहुत ज़्यादा जलन हो रही हो, असहनीय जलन हो रही हो, यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन हो, वहाँ पर इन्फ्लामेशन हो गया, शोध हो गया हो, जलन हो रही हो, खासकर महिलाओं में ऐसे केसेस देखने में ज़्यादा आते हैं, पुरुषों में भी आते हैं। यदि जलन बहुत ज़्यादा तीव्र हो रही हो तो एक बाटल लीजिए, बाटल का साइज आप इसी प्रकार से ले लीजिएगा। इसमें तीन दवाएं बराबर मात्रा में मिलाएंगे। पहली क्या मिलाएंगे, Apis mel 30, दूसरी मिलाएंगे आर्सेनिक एल्बम 30 और तीसरी मिलाएंगे कैंथेरिस 30। ये तीनों ही दवाएं दोस्तों यूरिन मार्ग की बर्निंग के लिए, असहनीय जलन के लिए है। तीनों का मिक्सचर बना के चार बूंद सुबह दोपहर रात देंगे तो यूरिन के मार्ग में किसी प्रकार की जलन होगी वो ठीक होगी।
अगले कॉम्बिनेशन की बात करते हैं हम, इसे यहाँ पर रख देते हैं। अगले कॉम्बिनेशन की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको एक मेडिसिन दिख रही है, इसका नाम है एकोनाइटम नेप्लस थर्टी पोटेंसी में। दोस्तों ये दो दवाएं आप बिल्कुल बहुत जहन को थोड़ा सा कंसंट्रेट करके सुनिएगा। छोटे बच्चे होते हैं, कई बार उनमें क्या समस्या होती है छोटे बच्चों में कि यूरिन पास होना अचानक से रुक जाती है, कोई कारण नहीं होता, बच्चे अचानक से जो है यूरिन पास करना बंद कर देते हैं, माता पिता चिंतित हो जाते हैं। डरने की बात नहीं है, यदि आप घर में ये दो दवाएं रखेंगे तो इन दोनों दवाओं को आपस में मिलाइए और जो मिक्सचर बनेगा उसकी दो दो बूंद दिन में तीन बार जो बच्चा जिसकी यूरिन अचानक से रुक गई है उसे दीजिए, Apis mel 30 और एकोनाइटम नेप्लस 30। रुकी हुई यूरिन वापस आने लगती है। एकोनाइट भी उसके लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है और Apis mel भी बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इसके अलावा दोस्तों बात करूं तो Apis mel को हम कई बार क्या होता है कि कोई ना कोई कीड़ा, कोई भी कीड़ा जो होता है या मधुमक्खी ने काट लिया या कई बार जो है घर में छोटे मोटे कीट रहते हैं वो काट लेते हैं। उसके काटने के कारण दोस्तों क्या होता है, कई बार शरीर में छोटी छोटी फुंसियाँ हो जाती है जिनमें खुजली चलती है या उनमें भी सूजन आकर के ददोड़े जैसे हो जाते हैं। तो यदि किसी कीट ने काटा हो या छोटे बच्चे को किसी ने काट लिया हो, काटने के बाद अचानक सूजन आ गई हो या छोटी छोटी फुंसियाँ उठ गई हो, उस कंडीशन में ये तीनों दवाएं मिलाइए, Apis mel 30 में, लीडम पाल 30 में और कैंथेरिस 30 में। तीनों दवाएं एक बाटल में लीजिए, इस प्रकार से मिलाइए, बराबर मात्रा में मिला करके मिक्सचर की चार बूंद सुबह दोपहर रात दीजिए। ध्यान रखिएगा, मैं जितने भी मिक्सचर आपको बता रहा हूँ ये सभी आप दाने में यानी कि ग्लोब्यूल्स में भी बना सकते हैं। जैसे इस प्रकार से आप देखेंगे तो ये जो ग्लोब्यूल्स है, जैसे छोटा बच्चा है आपको उसको ये मेडिसिन देना है तो इस प्रकार की एक फाइल लीजिए, उसमें आप इसकी चार पांच बूंदे, इसकी चार पांच बूंदे, इसकी चार पांच बूंदे, या मैंने अभी तक जितने भी कॉम्बिनेशन बताए उनकी बूंदे जो है डाल लीजिए। डालने के बाद हिला लीजिए और उसके बाद ये जो मीठी गोलियां हैं, दाने हैं, ग्लोबुल्स हैं, इसके चार पांच दाने सुबह दोपहर रात दिन में तीन बार चूसने को दीजिए। और यदि बड़ा व्यक्ति है, ड्रॉप डायरेक्ट ले सकता है, तो तीनों को एक बाटल में मिलाकर मिक्सचर की चार बूंद सुबह दोपहर और रात दिन में तीन बार देना है, इस तीनों दवाओं के बने हुए मिक्सचर की। तो किसी कीड़े मकोड़े के काटने के बाद जो फुंसियाँ हो जाती है या छोटी छोटी मोटी सूजन आ जाती है, उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है। अब इसे हटा करके दोस्तों अगले कॉम्बिनेशन की बात करेंगे। अगले कॉम्बिनेशन की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए ये एक और बेहतरीन कॉम्बिनेशन है। यहाँ पर आप देखेंगे ये है Apis mel 30 और ये है काली कार्ब 30 पोटेंसी में। ये दोस्तों कई सारे लोगों को क्या होता है, आंखों की पलकों के आसपास सूजन होती है ना, आप देखेंगे वाटर वेक से होते हैं, मतलब आंखों के नीचे जो है पलक या पलक का निचला भाग जो है वहाँ पर सूजन लिया होता है, ऐसा लगता है पानी की थैली है, पानी वहाँ पर भरा हुआ है। तो आंखों की पलकों के नीचे सूजन के लिए Apis mel देते हैं, ऊपर की सूजन के लिए काली कार्ब देते हैं। परंतु आपको यदि इतना डिफ्रेंशिएट नहीं करना है तो एक बाटल में इन दोनों को मिलाइए और मिक्सचर की चार चार बूंद दिन में तीन बार दीजिए। पलकों के आसपास किसी भी प्रकार की सूजन को ये मिक्सचर दूर करता है। मरीजों को देंगे और रिजल्ट को आप इसी video के नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे।
अब दोस्तों एक और बात करते हैं, Apis mel दोस्तों एक ऐसी मेडिसिन है जो यदि आपको किडनी में किसी प्रकार की समस्या होने के कारण यूरिन सही तरीके से पास आउट नहीं हो रही है और जिसके कारण बॉडी में कई जगह जो है पानी रुक रहा हो और जिसके कारण सूजन आ रही हो, जैसे आप देखेंगे तो कई सारे लोग जिन्हें गुर्दे की समस्या होती है, किडनी की समस्या होती है, उनके पाँव के निचले हिस्सों में यदि आप दबाएंगे तो वहाँ पर गड्ढा जैसा पड़ जाता है। तो इस प्रकार से पानी से भरी हुई सूजन आपको कई सारे मरीजों में दिखती है। ऐसी कंडीशन में आप मरीज को Apis mel 30 के साथ बर्बेरिस वल्गेरिस 30 देंगे तो गुर्दे या किडनी के फंक्शंस में आपको पहले से ज़्यादा बेनिफिट, बेनिफिट देखने को मिलेगा, जिसके कारण इस सूजन में कमी आएगी। याद रखिएगा, शोध की, सूजन की, इन्फ्लामेशन की बहुत अच्छी मेडिसिन होती है Apis mel. Apis mel के अगले उसकी बात करें दोस्तों तो देखिए यहाँ पर पल्सेटिला के साथ आप Apis mel का यूज़ कर सकते हैं। कहाँ पर करेंगे? एक बीमारी होती है दोस्तों cystitis. Cystitis में क्या होता है, जो यूरिनरी ब्लेडर होता है उसका इन्फ्लामेशन होता है, उसमें सूजन आ जाती है, जिसके कारण यूरिन करते समय दोस्तों दर्द होता है, तकलीफ होती है, जलन होती है और कभी-कभी बार-बार बाथरूम भी लगती है तो कभी-कभी रुक-रुक के बाथरूम भी आती है। तो cystitis के केस में Apis mel के साथ आप पल्सेटिला का यूज़ करिए, आपको बहुत ही शानदार, बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। तो यहाँ पर हमने काफ़ी सारे कॉम्बिनेशन देखे दोस्तों Apis mel के पल्सेटिला के साथ, Apis mel के आर्सेनिक एल्बम कैंथेरिस के साथ, Apis mel के Urtica यूरेंस के साथ, काली कार्ब के साथ, Apis mel का बर्बेरिस वल्गेरिस के साथ, कैंथेरिस के साथ, लीडम पाल के साथ और एकोनाइट के साथ। तो एक ऐसी दवा है दोस्तों Apis mel जो शरीर में कहीं पर भी किसी भी बीमारी में सूजन आ रही हो, इन्फ्लामेशन आ रही हो, शोध हो रहा हो, यानी कि थोड़ा सा सूजन जैसा लग रहा हो या स्किन से उभरी हुई कोई चीज़ प्रतीत हो रही हो, तो वहाँ पर इसका बहुत शानदार यूज़ होता है। और यदि कुछ टॉप टॉप यूज़ की बात करें तो Urtica यूरेंस के साथ ये जो होता है आपका urticaria, इसमें बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। दूसरी बात, यूरिन के बर्निंग के केस में आर्सेनिक एल्बम और कैंथेरिस के साथ भी बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। ये दो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले Apis mel के प्रयोग हैं। तो दोस्तों Apis mel के आज आपने कुछ ऐसे प्रयोग देखे जिन्हें आप यदि इस प्रकार के कॉम्बिनेशन में यूज़ करेंगे तो आपको जो रिजल्ट मिलेंगे दोस्तों वो अनबिलीवेबल होंगे। मतलब अकेली Apis mel जो फ़ायदा देती है उससे तेज फ़ायदा आपको इस प्रकार के कॉम्बिनेशन में मिलेगा। तो इसी प्रकार के और भी दवाओं के कॉम्बिनेशन के बारे में जानने के लिए आप हमारी चैनल से जुड़े रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, video को लाइक कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।